नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। इस रिपोर्ट में बात कर रही हूँ मैं बसपा सुप्रीमो मायावती को लेकर। बताती चलूँ कि मायावती लगातार अब यहाँ पर नजर आ रही है कि किसी भी तरीके से कुछ भी जुगाड़ लगा के चुनावों में जीत हासिल करनी है। देखा जाए तो दलित वर्ग हो गया, यहाँ पर पिछड़ा वर्ग हो गया, मुस्लिम वर्ग हो गया, हर किसी को साधने और जुटाने की कोशिश में लगी हुई है बसपा सुप्रीमो मायावती। अब यहाँ पर साथ ही साथ आपको ये भी बताते चले कि akhilesh yadav को भी चुनौतियां दे रही है और साथ ही साथ yogiaaditynath को भी। यहाँ पर उपचुनाव हो चुके, उपचुनाव शायद उन्होंने इसलिए नहीं उतारा किसी को क्योंकि यहाँ पर मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद सच्ची श्रद्धांजलि देने की बात की गई थी, लेकिन नगर निकाय चुनाव है उसके लिए पूरी तैयारियों में जुटती हुई नजर आ रही है मायावती। और उसके बाद 2024 के चुनाव है, शायद कहीं ना कहीं वो भी सपने सजा रही कि आने वाले चुनावों में भारी बहुमत से जीत हासिल हो। लेकिन आपको बता दें कि मायावती के और भी यहाँ पर फैसले हैं। यहाँ पर जिस तरीके से उन्होंने इमरान मसूद को प्रभारी बनाया और उसके बाद अलग-अलग समुदाय के लोगों को अध्यक्ष भी बनाया, उसको लेकर भी लगातार यहाँ पर अपनी बात रखती नजर आई। साथ ही साथ उन्होंने यहाँ पर निशाना साधा है बीजेपी सरकार पे। बता देते हैं कि किस वजह को लेकर यहाँ पर वजह सामने आई है 2024 में कि किस तरीके से yogiaaditynath जीतेंगे, उसको लेकर उन्होंने खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि अयोध्या में भगवा रंग की वजह से वोटरों को साधने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर yogiaaditynath, और इसी बात को लेकर यहाँ पर नाराज होती नजर आई मायावती कि सिर्फ और सिर्फ धर्म की राजनीति करने वाले लोग यहाँ पर कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे, इस तरीके की बात कहती नजर आई। वहीं पर आपको बता दें कि जब उपचुनाव थे मैनपुरी, खतौली और यहाँ पर देखा जाए रामपुर के, तो उसके बाद यहाँ पर देखा गया है कि मायावती लगातार ट्वीट पे ट्वीट कर रही थी, लगातार यहाँ पर तंज कसती नजर आ रही थी। उनका साफ तौर पे कहना, कहना था कि यहाँ पर साठगांठ की गई थी akhilesh yadav द्वारा yogiaaditynath के साथ। किस तरीके से उन्होंने कहा कि खतौली जीत लिया, वहाँ पे आरएलडी के साथ गठबंधन था, लेकिन मैनपुरी और रामपुर में यहाँ पर ग-, एक साठगांठ थी कि आप ये जीत जाइए हम वो जीत जाएंगे, जबकि आजम खान का गढ़ जो माना जाता है, जहाँ से 10 बार वो विधायक रह चुके, उस गढ़ को हार जाना योग यहाँ पर कहीं ना कहीं सपा के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन फिर भी हार गए, तो यानी कि साठगांठ की बात यहाँ मायावती कहती नजर आई। अब आप ये देखिए कि मायावती लगातार akhilesh yadav पर भी तंज कस रहे, yogiaaditynath पर भी तंज कस रहे, तो लगता नहीं कि वो किसी के साथ भी गठबंधन करेगी, भले यहाँ पर किसी और छोटे छोटे दलों ने गठबंधन करने वाले हों या फिर इस तरीके का फैसला लेने वाले हो। लेकिन अगर देखा जाए आने वाले समय को देखते हो तो यहाँ पर अलग अलग दलों को पूरी तरीके से साधने की कोशिश में लगी हुई मायावती और यहाँ पर चुनौतियां देती नजर आ रही है। यानी कि देखा जाए आने वाले समय में काफी कुछ देखने को मिलेगा, क्योंकि यूपी की सियासत में बवाल तो मचता हमेशा नजर ही आता है। कहा जाता है कि यूपी जीत ली तो सारी जगह जीत ली, इस तरीके की बात कही जाती है। और 2024 के चुनाव बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि तब प्रधानमंत्री चुने जाएंगे, सांसद चुने जाएंगे और कौन सी पार्टी कितने ज़्यादा बहुमत से यहाँ जीतेगी, ये सवाल यहाँ पर उठना दिखता ही दिखता है। अब साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि और भी जानकारी यहाँ पर सामने आती रहेगी, मायावती क्या कुछ करने वाली है, किस तरीके से यहाँ पर बवाल मचेगा, किस तरीके से यहाँ पर उत्तर प्रदेश में कौन सी सरकार बनेगी, क्या बसपा यहाँ पर साथ में आएगी, क्योंकि आपको बता दें कि यहाँ पर कहा जा रहा था कि जो भाजपा है और साथ ही साथ जो सपा है उनको आंतरिक मंथन करने की ज़रूरत है। इसको लेकर कहा गया था कि एम वाई फैक्टर जो है कहीं वो दूर तो नहीं जा रहे akhilesh yadav से, उसको साधने की ज़रूरत है। और वहीं पर कहा जा रहा था कि कहीं ब्राह्मण, जाटव और जाट ऐसे पंडित लोग तो नहीं है जो यहाँ पर कहीं ना कहीं yogiaaditynath से नाराज़ हो रहे हैं और बीजेपी से दूर जा रहे हैं। तो हर किसी के लिए चुनौती है और मायावती भी एक चुनौती बनकर ही सामने आ रही है। अब अपनी राय जरूर रखिएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए next9news।